नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ सब अपने अपने घरों में सही सलामत और सुरक्षित होंगे। दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस चैनल में जिसका नाम है आर के। आज हम देखेंगे दोस्तों जो गोरेगांव, मुंबई के गोरेगांव में जो Mhada के जरिए आने वाले कुछ महीनों में या कुछ आने वाले कुछ दिनों में Pradhan Mantri Awas Yojana के तहत कुछ फ्लैट्स बनाने वाले हैं, तो उस बारे में हम न्यूज़ देखेंगे आज कि एक्चुअली वो फ्लैट कहाँ बनेंगे और उनके, उनका एरिया क्या होगा, उनकी कॉस्ट मतलब टोटल कीमत क्या होगी, ये आज हम लोग जानेंगे। चलिए देखते हैं न्यूज़ क्या है। एक्चुअली दोस्तों एक बताना चाहूँगा, इसके पहले मैं इसी के ऊपर एक वीडियो बनाया था मराठी में, तो लोगों को काफ़ी अच्छा लगा, वो जानकारी जो भी थी उनको बहुत पसंद आई। तो कुछ दोस्तों ने मुझे कमेंट्स करके रिप्लाई किया कि सर आप ये वीडियो हिंदी में भी बना दीजिए ताकि वो हम भी देख सकें और हमें भी ये अच्छी तरह से समझ में आ जाए। तो इसीलिए मैंने मैं ये जो वीडियो है वो हिंदी में बना रहा हूँ दोस्तों। तो हम देखते हैं सबसे पहले न्यूज़ क्या है। ये जो न्यूज़ है वो लोकमत पेपर जो है मराठी का उसमें आई थी और न्यूज़ पूरा मतलब मराठी में ही है। अ, मैं उसको हिंदी में आपको ट्रांसलेट करके बताऊंगा। और ये जो न्यूज़ आई थी जुलाई उनतीस को आई थी और लगभग इसको अभी मुझे लगता है पंद्रह दिन हो चुका है। तो मुझे थोड़ा टाइम लग गया वीडियो बनाने के लिए, हिंदी में वीडियो बनाने के लिए। ओके, तो देखते हैं न्यूज़। अ, गोरेगावच्या ग्रीन झोनमध्ये मिळणार आता तीस लाखात घर। दोस्तों जो गोरेगांव का ग्रीन जोन है उस ग्रीन जोन मतलब अभी आप लोग गोरेगांव के बारे, बारे में तो कुछ बताने की ज़रूरत नहीं है, बहुत प्राइम लोकेशन है और ऐसे प्राइम लोकेशन में घर लेना आ, मतलब बहुत मुश्किल होता है मिडिल क्लास फैमिली को। काफ़ी महंगे दामों पे घर वहाँ पे मिलते हैं। तो अभी वो यही गोरेगांव के ग्रीन जोन में अभी तीस लाख में फ्लैट मिलेगा दोस्तों। तो देखेंगे आगे क्या बताया गया है। दुर्बल घटकांना लाभ, दुर्बल घटक मतलब जो इकोनॉमिकली बैकवर्ड है, आर्थिक दृष्ट्या मागास, जो भी इकोनॉमिकली बैकवर्ड है उनको इसका फ़ायदा मिलने वाला है। Pradhan Mantri Awas Yojeneतील मंजुरी अंतिम टप्प्यात, मतलब जो Pradhan Mantri Awas Yojana है P A M Y, okay, तो उसके तहत वो जो बनाने वाले फ्लैट बनाने वाले हैं। तो जो Pradhan Mantri Awas Yojana है उसके लिए कुछ रूल्स है जो इसमें आगे बताए गए हैं, हम उसको देखते हैं। पंतप्रधान आवास योजनेअंतर्गत ग्रीन झोनमध्ये परवडणारी घरे उभारण्याची मुभा असली तरी पर्यावरण विभागाकडून त्या प्रकल्पासाठी ग्रीन सिग्नल मिळणे अवघड जात होते. मात्र गोरेगाव येथील प्रकल्पासाठी प्राथमिक शर्यत पार करून करून परवानग्या अंतिम टप्प्यात पोहोचल्या आहेत.
लवकरच त्यावर शिक्कामोर्तबही होईल। देखिए दोस्तों, यहाँ पे बताया गया है कि जो Pradhan Mantri Awas Yojana के तहत ग्रीन जोन में जो गोरेगांव ग्रीन ग्रीन जोन का एरिया है वहाँ पे ये फ्लैट्स बनाए जाएंगे। उसके लिए जो इम्पोर्टेंट जो परमिशंस थी तो वो परमिशंस जो इन्वायरमेंटल डिपार्टमेंट से या मिनिस्ट्री से वो मिलने वाली थी तो वो आ चुकी है। चूँकि उसको मतलब वो परमिशन लेना MHADA के लिए बहुत मुश्किल जा रहा था, वो मतलब उसको परमिशन जल्दी नहीं मिल रही थी, लेकिन अभी वो परमिशन मिल चुकी है। तो उसका जो फर्स्ट स्टेज है वो पूरी तरह से MHADA पार पार कर चुका है और उस पर अभी फाइनल डिसीजन भी हो चुका है। त्यानंतर गोरेगावच्या ग्रीन झोनमध्ये अल्प उत्पन्न गटातील, देखिए दोस्तों, अल्प उत्पन्न गटातील कुटुंबांना तीस लाखात घर मिळू शकेल। तो जो इकोनॉमिकली बैकवर्ड है उनको तीस लाख में यहाँ पे फ्लैट मिलेगा, असा दावा करण्यात आला आहे। ऐसा दावा किया जाता है यहाँ पे कि तीस लाख में वो फ्लैट अवेलेबल होगा। गृहनिर्माण मंत्री जितेंद्र आव्हाड यांनी योजनेबाबतचे ट्विट सोमवारी केले। येत्या ऑक्टोबर किंवा नोव्हेंबरमध्ये या महिन्यात महत्त्वाकांक्षी योजनेचे भूमिपूजन होईल। देखिए उसमें ये बताया गया है कि जो गृह निर्माण मंत्री है, जो हाउसिंग मिनिस्टर है जितेंद्र आव्हाड जी, उन्होंने बताया ट्वीट करके कि आने वाले अक्टूबर या नवंबर में इसका भूमि पूजन होगा, उसका उद्घाटन होगा और फिर उसका काम शुरू होगा। अशी आशा व्यक्त आव्हाड यांनी व्यक्त केली। मुंबई शहरातील पंतप्रधान आवास योजना म्हाडाच्या माध्यमातून राबवली जात आहे। मुंबई में जो भी पी जो Pradhan Mantri Awas Yojana के तहत जो घर बनने वाले वो पूरा MHADA के जरिए बनाने वाले हैं। तो उसके लिए जो MHADA MHADA जो है बहुत मतलब काफ़ी अच्छे से प्रयास कर रही है, उसकी ओर जा रही है। गोरेगाव येथील प्रस्तावाला येत्या ऑगस्ट महिन्यातील बैठकीत केंद्र सरकारकडून अंतिम परवानगी मिळेल। अभी जो गोरेगांव में जो फ्लैट्स बनेंगे दोस्तों, तो वहाँ पे जो फाइनल परमिशन जो है वो इस महीने के आखिर तक, अगस्त के आखिर तक शायद सेंट्रल गवर्नमेंट से मिल जाएगी, क्योंकि ये जो प्रोजेक्ट है वो स्टेट गवर्नमेंट का नहीं है, वो सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट दोनों मिला के चलाती है। तो PMAY Pradhan Mantri Awas Yojana, उसके लिए सेंट्रल गवर्नमेंट का जो सैंक्शन है वो मिलना बहुत ज़रूरी होता है। तो सरकारकडून अंतिम परवानगी मिळेल अशी आशा म्हाडाचे उपाध्यक्ष मिलिंद म्हैसकर यांनी व्यक्त केली आहे। तो MHADA के जो वाइस प्रेसिडेंट है उन्होंने बताया कि हाँ, वो ये महीने के आखिर तक इसका फाइनल सैंक्शन आ जाएगा। या भूखंडावर सुमारे पंधरा हजार घरांचे बांधकाम अपेक्षित असल्याचेही त्यांनी सांगितले। तो इसके ऊपर जो है जो MHADA को मिलने वाला है उसके ऊपर पंद्रह हज़ार घर बना मतलब बन सकते हैं, ऐसा उन्होंने कहा है। प्रधानमंत्री आवास योजनेअंतर्गत ग्रीन झोनवर एक एफ एस आय मंजूर करून बांधकामास परवानगी दिली जाते। जो Pradhan Mantri Awas Yojana के अंतर्गत जो घर बनाए जाते हैं उसको एक एफ एस आय मिलता है बिल्डर्स को और उसके तहत वो परमिशन मिलता है। या योजनेअंतर्गत उभारली जाणारी पन्नास टक्के घरे विकासकाला त्यांना अपेक्षित असलेल्या किमतीत विकण्याची मुभा आहे। तो इसमें जो देखो फिफ्टी फिफ्टी परसेंट कुल मिलाकर समझो तीस हज़ार घर अगर बनाए तो उसमें से पंद्रह हज़ार सिर को MHADA को मिलेगा और पंद्रह हज़ार फ्लैट्स बिल्डर को मिलेगा, जो भी बिल्डर ये कंस्ट्रक्शन का काम करेगा या जिसको ये टेंडर मिलेगा। तो जो बिल्डर को 50 परसेंट जो फ्लैट्स मिलेंगे वो बिल्डर अपनी मर्जी से, अपनी मर्जी के हिसाब से, मार्केट कॉस्ट के हिसाब से वो अपने घरों को बेच सकता है। और बाकी जो बचा 50 परसेंट जो है वो Mhada को मिलता है, जो लॉटरी के जरिए अलॉट किया जाता है। उर्वरित पन्नास टक्के Mhadaला हस्तांतरित केली जातील। हे काम पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप, देखो पीपीपी के तहत ये काम होने वाला है। पीपीपी मतलब पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत ये काम होगा। मतलब उसमें जो प्राइवेट बिल्डर्स जो इंटरेस्टेड है वो कंस्ट्रक्शन करने के लिए, वो इसमें शामिल हो सकते हैं। ही घरे आर्थिकदृष्ट्या मागास घटकांसाठी परवडणाऱ्या दरात उपलब्ध करून दिली जा जातील। ये जो इकोनॉमिकली बैकवर्ड क्लास है उनके लिए वो बहुत सस्ते दामों पे ये अवेलेबल करेंगे। ज्यांचे वार्षिक उत्पन्न दोन ते पाच लाखांच्या दरम्यान आहे, जिनका जो एनुअल इनकम रहता है दोस्तों, वार्षिक आय, वो दो लाख से लेके पाँच लाख के बीच में होना चाहिए। और उसके साथ ये भी बात बताई गई है कि मालकी हक्काचे एकही घर नाही ती कुटुंबे या योजनेसाठी पात्र ठरू शकतील। तो इसमें जो दो रूल्स इसमें बताए गए हैं, पहला ये है कि उसमें आपको आपका जो इनकम है तो दो दो लाख से पाँच लाख के बीच में चाहिए। और दूसरा ये बताया गया है कि आपके नाम पे या आपकी फैमिली के नाम पे, आपके नाम पे कहीं भी घर नहीं होना चाहिए। Pradhan Mantri Awas Yojana का वही एक है कि पूरा इंडिया में आपके नाम पे पक्का घर नहीं होना चाहिए, तो वही फैमिलीज़ इसके लिए अप्लाई कर सकती है, या योजनेसाठी पात्र ठरू शकतील। लॉटरी पद्धतीने घराचे वाटप होईल। अब ये जो फ्लैट्स का अलॉटमेंट होगा वो लॉटरी के जरिए होगा। और ही घरे तीनशे चौरस फूट क्षेत्रफळाची असतील। जो इनका एरिया टोटल रहेगा दोस्तों, उनका एरिया रहेगा तीन सौ चौरस foot square feet, three hundred square feet इनका एरिया रहेगा। जो कारपेट एरिया रहता है, बिल्डअप एरिया नहीं होता है। त्यांची किंमत साधारणतः तीस लाखापर्यंत असेल। तो ऐसा बताया जा रहा है कि वो जो थ्री हंड्रेड स्क्वायर फीट के फ्लैट्स है उसकी फ़िलहाल जो कॉस्ट Mhada जो तय करेगी वो तीस लाख होगी। सध्या या भागातील तेवढ्याच क्षेत्रफळाच्या घराची किंमत सुमारे एक कोटीपर्यंत जाते। यहाँ पे ये भी बताया गया है कि अगर आपको गोरेगांव में थ्री हंड्रेड स्क्वायर फीट का फ्लैट अगर लेना है, कारपेट एरिया का अगर फ्लैट लेना है, तो आपको एक करोड़ के आसपास उसका आ, मतलब मुआवजा देना पड़ेगा, उसकी कीमत देनी पड़ेगी। त्यामुळे हा प्रकल्प यशस्वी झाला तर तिथे लॉटरीच्या माध्यमातून घर मिळवणाऱ्याचे भाग्य फळफळणार आहे। इसलिए ऐसा कहा जाता है कि वहाँ पे जिसको अगर घर मिलेगा, जिसको घर यहाँ पे लॉटरी के जरिए मिलेगा, वो नसीबवान कहलाएगा, वो भाग्यवान कहलाएगा, क्योंकि एक करोड़ का घर उनको तीस लाख में मिल जाएगा। तो जाहिर है दोस्तों, इसके लिए बहुत सारे बहुत बड़ी मात्रा में फॉर्म आ सकते हैं। लेकिन मैं फिर से एक बार आपको बताना चाहूँगा, ये जो फ्लैट्स है ये Pradhan Mantri Awas Yojana के तहत होने के कारण इसके जो रूल्स है, जो Pradhan Mantri Awas Yojana के अंतर्गत जो रूल्स है वो उस आपको फॉलो करने पड़ेंगे, उसी के तहत आपको ये घर अलॉट किया जाएगा।
तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये बात समझ में आई होगी कि किस तरह से गोरेगांव के ग्रीन जोन में, गोरेगांव जो ऐसा एरिया है मुंबई का प्राइम लोकेशन है, जहाँ पे अभी तीस लाख में फ्लैट मिलना मुश्किल में नहीं, नामुमकिन है। तो चलिए दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको ये बात अच्छे से समझ में आई होगी। आगे के अच्छे से वीडियो देखने के लिए आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और फिर मिलते हैं नई जानकारी के साथ, नए स्कीम के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिएगा। धन्यवाद।